हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा चार के विषय हिंदी का रिवीजन करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, अपने मन के भावों को चित्रों के माध्यम से अभिव्यक्त करिए। तो बच्चों, जैसे कि यहाँ पर हैं, फर्स्ट जो है ये कौन सा भाव है? ये है बच्चों खुश होना। सेकंड फेस पर कौन सा भाव है? ये है बच्चों नाराज होने का भाव। बच्चों इस फेस पर कौन सा भाव है? ये है उदास होना। और बच्चों ये क्या है? ये उत्साहित है, उत्साहित होने का भाव है। अब है क्वेश्चन नंबर टू, नीचे लिखे शब्दों के अलग अलग अर्थ छांट कर लिखिए। शब्द हैं लगन, पानी, गाने की धुन, समय बताने वाला यंत्र, नींद लेना, जलना, पल, धातु। जल के क्या अर्थ होते हैं बच्चों? पानी। और जल किसे कहते हैं? जलना, इसे भी कहते हैं धुन, गाने की धुन या फिर लगन। सोना, सोना एक धातु भी होती है और नींद लेने को भी सोना कहते हैं। घड़ी, घड़ी जो है समय बताने वाला यंत्र होता है और घड़ी किसे कहते हैं? पल को कहते हैं। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर थ्री, चित्र देखकर चित्र का वर्णन अपने शब्दों में करो। बच्चों यहाँ पर ये चित्र दिया गया है। बच्चों आंसर है, यह चित्र एक मेले का है। मेले में कई प्रकार के झूले लगे हुए हैं। बहुत सारे बच्चे मेला देखने आए हैं। बच्चे विभिन्न प्रकार के झूले झूल रहे हैं। मेले में सर्कस का खेल भी दिखाया जा रहा है। आसमान में इंद्रधनुष चमक रहा है। मेले में बहुत सारे गुब्बारे भी हैं। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर, मिलान कीजिए। लंबा क्या है? रास्ता, इसके साथ मैच करेंगे। हरा क्या है? पेड़, पेड़ के साथ मैच करेंगे। ऊंचा क्या है? पर्वत। वीर कौन है? सैनिक। कड़वा क्या है? करेला। और दो मीटर क्या है? कपड़ा। तो बच्चों आप इस तरीके से इनका मिलान करेंगे। अब है क्वेश्चन नंबर फाइव, रंगीन छपे शब्दों के लिंग बदलकर वाक्य दोबारा लिखिए। तो बच्चों फर्स्ट है गायक सुंदर गीत गा रहा है। तो बच्चों गायक शब्द का हम लिंग बदलकर लिखेंगे, गायिका सुंदर गीत गा रही है। चूहिया सारे कपड़े कुतर गई, तो बच्चों यहाँ पर चूहिया शब्द का चेंज करेंगे, चूहा सारे कपड़े कुतर गया। नेक्स्ट है चाची जी खाना बना रही हैं, तो बच्चों चाची जी शब्द का हम लिंग बदलेंगे तो इसका क्या हो जाएगा? चाचा जी खाना बना रहे हैं। नेक्स्ट है मेरे पिताजी रोज सुबह टहलने जाते हैं, पिताजी शब्द का हम चेंज करेंगे, मेरी माताजी रोज सुबह टहलने जाती हैं। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित क्रिया शब्दों से वाक्य बनाइए। क्रिया है बच्चों पीना, शेर नदी में पानी पी रहा है। चढ़ना, बंदर पेड़ पर चढ़ रहा है। मिलना, वह अपने दोस्तों से मिल रहा है। पढ़ना, रीना पुस्तक पढ़ रही है। झूलना, बच्चे पेड़ पर झूला झूल रहे हैं।
अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। पापा शुरू शुरू में क्या बनना चाहते थे? तो बच्चों आंसर है शुरू शुरू में पापा चौकीदार बनना चाहते थे। नेक्स्ट है चटकदार हरे रंग के ठेले को देखकर पापा क्या बनना चाहते थे? तो बच्चों आंसर है चटकदार हरे रंग के ठेले को देखकर पापा आइसक्रीम वाला बनना चाहते थे। नेक्स्ट है शंटिंग किसे कहते हैं? तो बच्चों आंसर है जब रेलगाड़ी अपनी यात्रा पूरी कर लेती है तो उसे अगली यात्रा के लिए तैयार करना होता है। रेलगाड़ी की साफ सफाई की जाती है, इंजन को घुमाकर ईंधन पानी भरा जाता है, इसे शंटिंग कहते हैं। नेक्स्ट है अंत में पापा क्या बनना चाहते थे? तो बच्चों आंसर है अंत में पापा इंसान बनना चाहते थे। अब है क्वेश्चन नंबर एट, वर्ग पहेली में से वाक्यांश के लिए शब्द छांट कर लिखिए। तो बच्चों यहाँ पर ये पहेली दी गई है, इसमें से आपको नीचे वाक्यांश दिए गए हैं तो उनके आंसर छांट कर लिखने हैं। फर्स्ट है जो किसी से ना डरता हो, तो बच्चों जो किसी से नहीं डरता उसे क्या कहते हैं? निडर। तो यहाँ पर लिखेंगे निडर। नेक्स्ट है मिट्टी के बर्तन बनाने वाला कौन होता है? कुम्हार। तो बच्चों यहाँ पर लिखेंगे कुम्हार। जहाँ बीमारों का इलाज होता है कहाँ पर होता है? अस्पताल में। तो बच्चों अस्पताल पर सर्कल करेंगे। नेक्स्ट है जहाँ पढ़ने जाते हैं तो कहाँ पर जाते हैं? विद्यालय। तो बच्चों यहाँ पर है विद्यालय, यहाँ पर लिखेंगे विद्यालय। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.